तो ये क्या है ये अज कुकिंग करने का बहुत मन्ता इसलिए कुकिंग का सामान है और विदाउट फायर जो कि कोई भी बच्चा हमारे जैसा कर सकता है ठीक है लेकिन करने बनाने क्या वाल है हम ओर यह आईस क्रीम वाओ यम्मी वो भी खाली दू इंक्रिजन्स और एक कैंडी स्टीक से तो चलिए शुरू करते हैं तो ये हैं मारे पास ओडियों के पैकेट्स ये है मिल्क और ये है कैंडी स्टीक और हमको ये क्रश करना है पहले हां तो वो तो आगे दिखाएंगे और ये स्टीक तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहले हम दू कर रहे हैं कोई बात पर में सकते है हो गया अब मैं करूंगी अ नहीं वा नहीं वा नहीं वा ये देखो तो है हमाई करश हो गई है पूरी तो हम इसे काटते हैं एक ही साइड काटना है दूसरा नहीं काटना है मुझे कोई जोड़ेत नहीं बेटी आरा नहीं यार सीधा कापना पड़ें आपना पड़ें तो तो है जोगों तो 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 और यह किस किसकी फेवलेट है वह इस वीडियो का लाइक कर देना मेरी भी है मेरी भी है हो गया तो अब हम इसमें डालेंगे मिल्क जादा नहीं डालना है थोड़ा ही डालना है तो मैंने मिल्क डाल दिया है और अब मेरी बाली वह इना लोग पागले क्या कितना डलवाएक रख चलो तब हम इसमें डालेंगे स्टिक्स और अलाब म इसको ऐस में डाल देंगे ठंडा होने के लिए तो इह उसमें डाल पागलेंगे अब लोग को आप लोगों को थे आक और आए बोलना किसका अच्छा मेरा ही बोलना मुझा नहींदे आपकरो तो इसको हमने क्ष्पीस कर दिया है तरी आवर्स के लिए अब त्री आवर्स के बाद टेस्ट करते हैं यम्मी आप पी ट्राइक करें बौत यम्मी और बहुत कम इंग्रीडियंट से बनिये देखो कैसे लग रही है इत्म यम्मी है, आपी ट्राइ कर सकते हैं, ओके, यह देखिये ओरियो, आपके, ओरियो से बनाया है, तो अभी इन से कुछ होड़ते हैं, यह देखो, मैं खाते खाते मुझा, तो अगर आपको आजका हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइप करिये, सब्सक्राइब कर करिये, शेर करिये, और बैर आइक को ट्राइबाना मत बूले, बाइब बाइब बाइब